हेलो क्लास सेवन, तो इस वीडियो में हम लोग ncert geography जो कि क्लास सेवेंथ का है उसके चैप्टर फोर जो कि एयर है उसके नोट्स को देखेंगे और साथ ही साथ हम कह सकते हैं कि ये क्विक रिवीजन है इस पूरे चैप्टर का। तो अगर आप चैप्टर पूरा नहीं देखें तो चैप्टर को देख लीजिए, लेकिन इसको देखने से आपका पूरा चैप्टर भी कवर हो जाएगा। तो हमारा चैप्टर है एयर दैट इज़ एटमॉस्फेयर। अब इसमें हम पहला चीज़ देखेंगे कि एटमॉस्फेयर क्या होता है, ये तो हमको पता है, thin blanket of air around the earth is called atmosphere. अब इसके कंपोजिशन को हम समझेंगे कि कंपोजिशन मतलब किस चीज़ से मिलके बना है ये एटमॉस्फेयर। तो हम लोग को पता है कि एटमॉस्फेयर एयर से बना है। अब एयर में पहला क्या चीज़ है, नाइट्रोजन, जो मैक्सिमम क्वांटिटी में है। कितना वॉल्यूम है तो seventy point zero eight percent by volume. कह रहा है कि found up to a height of one twenty eight kilometre, एक वन ट्वेंटी एट किलोमीटर के ऊंचाई तक यह पाया जाता है। तीसरा क्या है, important for survival of plants, और यह नाइट्रोजन जो है प्लांट के सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है। अब सर्वाइवल में हम लोग पढ़े थे कि प्लांट जो है डायरेक्टली एटमॉस्फेयर से एयर नहीं ले सकता है नाइट्रोजन को, तो वो क्या करता है, some certain bacteria like rhizobium exists और lives in the root of leguminous plant, दलहन के पौधों में रहता है और वो क्या करता है, इन एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स के फॉर्म में बदल देता है, जिसको प्लांट एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये तो था नाइट्रोजन के बारे में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दूसरा जो मेजर कंपोनेंट है एटमॉस्फेयर का या एयर का वो ऑक्सीजन है। कितना मात्रा है तो twenty point nine four percent है बाई वॉल्यूम, और इसको लाइफ गैस भी कहा जाता है और यह कंबसन में यूज होता है। अगर ऑक्सीजन को हटा दिया जाए तो कंबसन होगा ही नहीं। अब तीसरे कंपोनेंट को हम लोग पढ़ते हैं, यह तो मेजर नहीं है, इससे पहले हम लोग पढ़े थे कि आर्गन है, लेकिन हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड को इसमें देख रहे हैं, इसके यूज को देखते हुए, इसके इंपॉर्टेंस को देखते हुए। तो carbon dioxide heaviest gas of atmosphere है, मीन सबसे भारी। दूसरा क्या है, इसका क्वांटिटी कितना है तो zero point zero three percent by volume, volume के हिसाब से zero point zero three percent है। उसके बाद क्या कह रहा है, use by plant to prepare food, that means photosynthesis के प्रोसेस में ये यूज होता है, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में। और इसको ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके पास कैपेसिटी है कि ये सन के हीट को, वार्मथ को ट्रैप कर सकता है, तो इसको ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। और यही गैस है जो अर्थ को लिवेबल बना रहा है। तो ये था कार्बन डाइऑक्साइड के बाद। आगे हम ओजोन के बारे में देखते हैं। ओजोन एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है। ओजोन के बारे में क्या कह रहा है, highly reactive form of O two है ये, है ना। हम लोग ओजोन का फार्मूला जानते हैं, ओ थ्री होता है मॉलिक्यूलर फार्मूला। इसके बाद क्या कह रहा है कि zero point zero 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 six percent होता है बाई वॉल्यूम, कौन, ओजोन। उसके बाद कह रहा है यह प्रोटेक्ट करता है हमको यूवी रेज से, यूवी मीन्स अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन से। ये अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन सन से आता है, जिसको यह टकरा करके वापस ही रिफ्लेक्ट कर देता है स्पेस की ओर। तो इस प्रकार से यह हमको बचाता है। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हमारा डस्ट एंड वाटर वेपर के बारे में देखेंगे। यह डस्ट और वाटर वेपर जो है found in lower layers of the atmosphere, मतलब लोअर ट्रोपोस्फेयर के निचले स्तर में यह पाया जाता है। दूसरा कह रहा है concentration varies with time and place, जगह और समय के हिसाब से इसका कंसंट्रेशन वेरी करता है, किसका, वाटर वेपर का और डस्ट का। तो हम लोग देखेंगे आगे कि किस प्रकार से वाटर वेपर टेम्परेचर के हिसाब से बदलता है। गर्म प्रदेश में वाटर वेपर का जो क्वांटिटी है एटमॉस्फेयर में वो अलग होगा, ठंडे जगहों पर अलग होगा। डस्ट भी डिपेंड करता है कि किस इलाके में है आप, वहाँ के हिसाब से इसका कंसंट्रेशन वेरी करता है। नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोग देखेंगे structure of atmosphere. Structure means ढांचा क्या है एटमॉस्फेयर का। तो पहला कह रहा है, पहला लेयर ट्रोपोस्फेयर है। यह क्या करता है, कंटेन करता है जो भी एयर है जो हम लोग ब्रीद करते हैं, मीन्स ऑक्सीजन वगैरह ये सब यहाँ पर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। जितने भी वेदर फिनोमिनन है सारे ट्रोपोस्फेयर में होते हैं। Exchange of heat and moisture also take place, heat और मॉइस्चर का एक्सचेंज आदान प्रदान यहाँ होता है। आगे सेकंड लेयर जो हम लोग पढ़ेंगे वो है स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर के बारे में कह रहा है कि यहाँ पर ओजोन होता है जो हमको यूवी रेज से प्रोटेक्ट करता है। यही स्ट्रेटोस्फेयर आइडियल है एरोप्लेन के फ्लाई के लिए। साथ ही साथ यहाँ पर एब्सेंस होता है क्लाउड वगैरह या वेदर फेनोमेनन आपको यहाँ देखने को नहीं मिलता है। तीसरा जो इंपॉर्टेंट लेयर है वो मेसोस्फेयर है। मेसोस्फेयर में मेट्रॉइड्स बर्न करता है यहाँ पे, ये थर्ड लेयर है। इसके अलावा दूसरा कोई फैक्ट नहीं है जो मेसोस्फेयर में हमको ध्यान रखना है। और थर्मोस्फेयर के बारे में बात कर रहा है मेसोस्फेयर के बाद, कह रहा है temperature in lower layers is stationary, मानी इसके लोअर लेवल में टेम्परेचर क्या होता है, स्टेशनरी होता है। इसमें इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल्स होते हैं जिसको हम लोग आयंस बोलते हैं, और ट्रांसमिट रेडियो वेव्स। यह आयंस होने के कारण ही जो है यह सिग्नल वगैरह को सेंड करने में, रिफ्लेक्ट करने में, रिफ्लेक्ट बैक करने में मदद करता है, इसलिए यह कम्युनिकेशन में मदद करता है। कौन सा लेयर? थर्मोस्फेयर, आयनो, आयनोस्फेयर। लास्ट जो लेयर है हमारा एक्सोस्फेयर है। इसमें यह कहता है अपर मोस्ट लेयर है एटमॉस्फेयर का, और इसमें लाइट गैसेस होते हैं, हाइड्रोजन और हीलियम जैसे लाइट गैस, हल्के गैस होते हैं। तो ये था हमारा different layers of atmosphere. Now we will talk about elements of weather and climate. अब वेदर और क्लाइमेट को प्रभावित करने वाले जो एलिमेंट्स हैं उनके बारे में है या इम्पैक्ट करने वाले। तो पहला चीज़ कह रहा है कि एयर प्रेशर के बारे में। एयर प्रेशर क्या होता है? Air exerts pressure on our bodies, उसी को हम लोग एयर प्रेशर कहते हैं। और जब हमारे बॉडी पर एयर प्रेशर लगाता है तो हमारा बॉडी भी काउंटर प्रेशर एग्जर्ट करता है उस पर। एयर प्रेशर हाईएस्ट कहाँ पे है? सी लेवल पे। हाँ, और डिक्रीज होता है विथ हाइट, मीन्स जैसे आपका हाइट बढ़ेगा, अल्टीट्यूड बढ़ेगा, एयर प्रेशर डिक्रीज करेगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ऊपर जाने पर एयर का मॉलिक्यूल्स काफ़ी दूर दूर तक बिखरा हुआ होता है, मीन्स एक्सपेंशन होता है, एक्सपेंडेड होता है, इसके कारण ज़्यादा दबाव नहीं लगा पाता है। कह रहा है low pressure results in cloudy sky and wet weather, है ना। अगर आपको बादल घिरा ये सब दिख रहा है, इसका मतलब है कि आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है, लो है। वहीं जब हाई प्रेशर होता है तो क्या होता है, क्लियर और सनी स्काईज होते हैं। और लास्ट में कह रहा है air always move from high pressure to low pressure, means air के सर्कुलेशन के लिए या विंड के सर्कुलेशन के लिए जो डायरेक्शन निर्धारित है वो क्या है कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर एयर मूव करता है ऑलवेज। तो ये हमको याद रखना है। हाई प्रेशर बेल्ट क्या होता है ये हम लोग पढ़ चुके हैं, लो प्रेशर बेल्ट क्या होता है ये हम लोग पढ़ चुके हैं। पृथ्वी पर टोटल आ, कितने प्रेशर बेल्ट्स हैं ये भी हम लोग वीडियो में पढ़ चुके हैं इससे पहले। अब हम लोग मॉइस्चर के बारे में देखेंगे। मॉइस्चर क्या है? नमी। मॉइस्चर होता है कि अमाउंट ऑफ वाटर वेपर जो प्रेजेंट होता है एटमॉस्फेयर में उसी को मॉइस्चर कहते हैं या ह्यूमिडिटी कहते हैं। ह्यूमिडिटी इंक्रीज कैसे करता है? When the air gets warmer. Humidity increases when the air gets warmer, मतलब जहाँ गर्म हवा होगा वहाँ पर ह्यूमिडिटी क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा। कह रहा है व्हेन वाटर वेपर राइजेज, जब वाटर वेपर राइज करता है it cools and condenses to form droplets of water. जब वाटर वेपर राइज करता है तो ये कंडेंस होता है, ठंडा होता है और उसके बाद ड्रॉपलेट ऑफ वाटर में कन्वर्ट हो जाता है।
उसके बाद कह रहा है these droplets precipitate down in the form of rain. अब यही ड्रॉपलेट्स क्या होता है, रेन के रूप में नीचे गिरता है। अब रेन के कैटेगरी को बताया है कि रेन तीन प्रकार के होते हैं, हम लोग पढ़े हैं साइक्लोनिक, ऑरोग्राफिक और कन्वेक्शनल। तो ये तीन प्रकार के रेन है जिसको हम लोग एक्सप्लेन किए हैं चैप्टर में, तो आपको देख सकते हैं वहाँ पे। नेक्स्ट है जो एलिमेंट हमारा है टेम्परेचर। टेम्परेचर के बारे में, टेम्परेचर क्या होता है, द डिग्री ऑफ हॉटनेस और coldness of air is called temperature. यह चेंज करता है डे और नाइट में, दिन गर्म होता है, रात ठंड होती है। Changes from season to season, अलग अलग सीजन में टेम्परेचर अलग देखने को मिलता है। समर में गर्म होगा और विंटर में ठंडा होगा। Insolation influences the distribution of temperature. ये जो आइसोलेशन का प्रोसेस है यह टेम्परेचर के डिस्ट्रीब्यूशन को प्रभावित करता है। वहीं insolation decreases from the equator towards the pole. अगर आप इक्वेटर से पोल की ओर जाएंगे तो आइसोलेशन क्या होता है, घटता है। टेम्परेचर सिटीज में क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं और विलेज में कम होता है। नेक्स्ट टॉपिक है विंड। विंड किस प्रकार से प्रभावित करता है, तो it is the movement of air from high pressure to low pressure. High pressure से लो प्रेशर की ओर ही हवा मूव करता है, इसी को हम लोग विंड कहते हैं। तो विंड के सर्कुलेशन के पीछे का रीजन क्या है, द डिफरेंट प्रेशर बेल्ट्स। और पूछा है कि विंड का डायरेक्शन क्या है, तो from high pressure to low pressure. करा चा, चार प्रकार के विंड है। परमानेंट विंड जैसे कि ट्रेड विंड, वैसे विंड जो सालों भर एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। पीरियोडिक विंड है ना, जो आ, कुछ क्षण के लिए होते हैं, फिर डायरेक्शन चेंज वगैरह देखने को मिलता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मानसून विंड इसका एग्जांपल है। तीसरा है लोकल विंड जो स्थानीय स्तर पर बहता है, जैसे कि लू वगैरह। और उसके बाद वेरिएबल विंड जो वेरी करते रहता है। तो ये था हमारा video summary notes air chapter पर। Thank you. चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।